नमस्ते और आप सभी का स्वागत है हमारे आज के मेडिटेशन सेशन में आज हमारा सात्वा दिन है और आज हम सीखने वाले हैं स्वाधिश्ठान चक्रव पर किस तरह से ध्यान देना तो आएए इस मेडिटेशन सेशन का शुरुवात करते हैं आप अपने मैट पर बैठ जाएए और एक कम्फटिबल अवस्था में आजाएए आप सुखासन में बैठ सकते हैं आप अपने पीट को सीधा रख सकते हैं अगर ये थोड़ा तनाव दायक है तो आप दीवार का भी सहारा ले सकते हैं या फिर आप एक कुरसी पर भी बैठ सकते हैं अपने पीट को पूरी तरह से सीधा रखते हुए तो आएए शुरू करते हैं पीट को सीधा रख लीजे कंधे पीछे हाथों को ग्यान मुद्रा में लियाए और घुटनों पर रख ले जब भी आप तयार हों धीरे से आखों को बंद कर ले और जैसे ही और जैसे ही आपकी आखे बंद हो जाएं सारा ध्यान आपके श्वास प्रश्वास पर लियाए किस तरह से आप सास ले रहे हैं और हलके से छोड रहे हैं किस तरह से आपका शरीर इस वक्त महसूस कर रहा है बस कुछ पलों के लिए अपने अंदर की दुनिया से वाकिफ हो लें और ये देखने का प्रैत्न करें कि अंदर क्या हो रहा है क्या हमारी शरीर में कहीं भी तनाव है क्या हम खुशाल मैसूस कर रहे हैं और क्या हमारा मन शान्त है आपको कैसा लग रहा है इस पल में उस पर ध्यान दे क्या है झाल झाल और एक बार जब आप शांत महसूस कर रही हो तो आईए हमारा सारा ध्यान हम अपने स्वाधिश्ठान चक्र पर ले जाएं ये चक्र हमारे नाभी के एक या दो इंच नीचे स्थित है तो सबसे पहले इसे ढूंडने के लिए हम अपना ध्यान नाभी की ओर ले जाएंगे वहाँ कैसा महसूस हो रहा है उस पर कुछ वक्त ध्यान देंगे और फिर ध्यान को थोड़ा सा नीचे ले जाते हुए स्वाधिश्ठान चक्र को महसूस करने की कोशिश करेंगे अगर हम बराबर से ध्यान दे तो ये चक्र हमें महसूस होगा और इसका अनुभव भी हम कर पाएंगे तो आप ध्यान देते रहें इस चक्र पर देखिए वहां क्या कुछ प्रानिक एनरजी का सम्मिलन है क्या आपको वहां कुछ महसूस हो रहा है अग्या क्या आपको पाएंगे झाल और जैसे जैसे आप स्वाधिष्ठान चक्र को मैसूस करने लगते हैं तो वहाँ एक ओरिंज एक ओरिंज रंग की रोष्णी को लियाएं जो संत्रे का रंग होता है उसे हम इमाजन करें इस चक्र पर एक बढ़िया रोष्णी की तरह और जब ये रोष्णी प्रज्वलित हो जाए तो हम ध्यान दे सकते हैं कि किस तरह ये चक्र काम कर रहा है और इस चक्र का बीज मंत्र जो की वम है इस पर भी हम ध्यान देंगे एक बार जब आपने उस संत्रे या औरंज कलर के रोष्णी को वहां देख लिया है अपने मन की आँख से तो अब अपने मन में आप वम का उच्चार करेंगे वम इस तरह बोला जाता है वम इस आवास का हम उच्चार मन ही मन हम करेंगे हर सास के साथ आप आँखे बंद रखे और आप पूरी शांती के साथ मन का ध्यान चक्र पर और मन की आवाज में वम का उच्चार करेंगे वम पर पर रखे प्राइब प्राइब का उच्चार आप आप पित्वाज बंद याज़ था प्राइब का उच्चार मन का उच्चार झाल झाल जब धीरे से हम इस ध्यान की प्रक्रिया से धीरे-धीरे कुछ सीखने का प्रयास करेंगे. हमारा स्वाधिष्ठान चक्र हमें अपने आपके बारे में क्या सिखाता है? स्वाध्याय किस तरह से हम कर सकते हैं? और किस तरह से हम खुद ही स्वाधिष्ठान चक्र में बैठे हैं? और जैसे जैसे ये चक्र बैलन्स होता जाता है और ठीक से काम करने लगता है, तब हमारे जिन्दगी में भी उसका परिनाम दिखाई देता है, हम क्रियेटिव बन जाते हैं, ज्यादा सिक्यॉर बन जाते हैं, हम अपने काम पर बहतरीन तरीके से धियान लगा सकते हैं, तो इस चक्र के कई फाइदे हैं, और हम इसे समझने की कोशिश करें, बस कुछ और पलो के लिए शांती बनाए रखें, और अब धीरे से आपका सारा ध्यान, आप स्वाधिष्ठान चक्र से धीरे से हटा लें और वापस अपने शरीर, अपने सांसों पर ले आएं, स्वाधिष्ठान पर ध्यान को समाप्त करते हुए, वापस उपर की ओर बढ़ें, और जैसे जैसे आप वापस आजाएं, धीरे से अपने इंद्रियों को भी बाहर की तरफ ले आएं, आज हमने इस स्वाधिष्ठान चक्र पर थोड़ा सा ध्यान दिया, वैसी तो हम इस चक्र पर बहुत देर के लिए ध्यान दे सकते हैं, पर आज हमने सिर्फ इस चक्र को थोड़ा सा ज्ञाका, उसे थोड़ी सी मुलाकात की, और अब हम धीरे से इस ध्यान को और स्वाधिष्ठान चक्र के प्रक्रिया को समाप्त करते हुए वापस आएंगे, तो धीरे से आप अपने हाथों को नमस्ते में ले आएंए अपने चाती के सामने, सीधे बैठिये और अब हम एक ओम का उचार करेंगे तीन शान्ती के साथ, तो आईए गहरी सांस अंदर लेते हैं, ओम् ओम् शान्ते, शान्ते, शान्ते हैं, और अब धीरे से अपने हाथों को रगड लें, हाथों को रगडने के बाद हथेलियों को आँखों पर रख लें, और धीरे से हाथों को चाती के सामने ले आएं, आखे खोलें, हाथों को देखें, और फिर धीरे से एक मुस्कान के साथ वापस आ जाएं। तो ये था हमारा आज का मेरिटेशन सेशन, जहां पर हमने स्वाधिष्ठान चक्र पर ध्यान दिया और समझने की कोशिश की कि इस चक्र में क्या हो रहा है, हमें वहां कैसा महसूस हो रहा है और किस तरह से हम उसे बैलन्स कर सकते हैं। याद रहे कि अगर आपके चक्र में या आपकी प्रानिक एनरजी में कुछ भी गड़बड हो रही हो, तो वो आपके सभाव में और आपकी परस्नालिटी में दिखाई देती है। तो इसलिए खुशाल रहने के लिए अपने आपको सक्षम बनाने के लिए हम इस चक्र पर ध्यान देते हैं, ताकि हम अपने आपका बेस्ट वोर्जिन बन सके और फिर खुद को और दूसरों को भी खुशाल रख सके। तो इसके साथ हम आपसे विदा लेते हैं, कर आपसे फिर मुलाकात होगी हमारे डे एट के मेरिटेशन में जा हम अगले चक्र पर ध्यान देंगे। तब तक आप अपना ख्याल रखिए और हम आपसे जल्दी मिलेंगे। नमस्ते